आपने एक टाइप के headache को सुना होगा, बहुत ही कॉमन है, migraine. ये migraine एक throbbing pain होता है जो सिर में एक पेन पॉइंट हो सकता है या आधे सिर में होता है, और ये pain लाइट और साउंड को रिस्पॉन्ड करने वाला होता है, यानी कि लाइट या साउंड बढ़ेगा तो ये pain और एग्रीगेट होता है, सीवियर होता है। तो देखिए करना क्या होता है, तो सबसे पहले ज़रूरी है कि इसके अंडरलाइन कॉज को समझना बड़ा ज़रूरी है। तो कुछ ट्रिगर पॉइंट्स होते हैं इस pain के, और वो इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल डिपेंड करते हैं, सबके अलग-अलग फैक्टर्स होते हैं। तो आपको अपना ट्रिगर पॉइंट पहचानना है। तो जो जिनको migraine रहता है वो पहले अपना ट्रिगर फैक्टर देखें कि उनको किस चीज़ से वो ट्रिगर करता है, और ये लगभग लगभग सभी पेशेंट्स को आइडिया हो जाता है। तो आप अपने पहले ट्रिगर पॉइंट को पकड़ें। दूसरा एक खास बात यह है कि migraine के पेशेंट को हमेशा एक indigestion की समस्या रहती है, और ये कहीं ना कहीं मेटाबॉलिज्म पे भी डिपेंड करता है। तो जिनका मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं रहता, indigestion रहता है, गैस्ट्राइटिस रहता है, ब्लोटिंग रहता है, हाइपर एसिडिटी है या कॉन्स्टिपेशन है, उन लोगों को ये migraine की समस्या ज़्यादा आती है। तो आपने कभी फील किया होगा कि जब आपका डाइजेशन ठीक नहीं रहता तो migraine एग्रीगेट हो जाता है, या आप कभी indigestion है और रात में अगर आपने हैवी मील लेकर सोए हैं तो मॉर्निंग में कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम देगा और धीरे धीरे आपको एहसास होने लग जाएगा मॉर्निंग से ही कि आज migraine का अटैक आने वाला है। तो करना क्या है, देखिए सबसे पहले तो अपने ट्रिगर्स को पहचानिए, ट्रिगर्स को रिमूव आउट कीजिए, indigestion ट्रीट कीजिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आपका एक बार डाइजेशन स्ट्रांग हो गया तो आप खुद देखेंगे कि migraine के अटैक्स आपको आने बंद हो जाएंगे। इसके अलावा और क्या करना है, अपनी lifestyle और डाइट की मॉडिफिकेशन करना ज़रूरी है। अब ये सबका अलग-अलग होता है, lifestyle और डाइट भी, तो कभी आपको मौका मिलेगा तो ज़रूर हमारे पास आइए या हम बताएंगे आपको lifestyle और डाइट के बारे में कि इसमें क्या चेंजेस कर सकते हैं। और एक्सरसाइज और वर्कआउट अपना स्टार्ट कर दीजिए। कहीं ना कहीं लेथार्जिकनेस रहते हुए बॉडी में ये migraine अटैक रैपिडली आना स्टार्ट हो जाता है। अगर आप घर पर हैं तो घर पर क्या कर सकते हैं कि देखिए, जब भी आपको migraine फील हो या आपको लग रहा है कि फ्रीक्वेंट एपिसोड आ रहे हैं, तो एक आयुर्वेद में एक थेरेपी होती है कॉल्ड कुंजन क्रिया। तो कुंजल क्रिया आप घर पर कर सकते हैं। मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक गुनगुना पानी पीना है और उसको ल्यूक आउट करना है, वोमिट आउट करना है। ये आप एम्प्टी स्टमक मॉर्निंग में कीजिए, हफ्ते में दो या तीन बार कर सकते हैं। आप देखेंगे कि आपको migraine की जो सीवियरिटी है वो कम होना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि अगर मॉर्निंग में गैस्ट्रिक वॉश हो गया तो काफ़ी हद तक आपका डाइजेशन ठीक हो जाएगा और इसके एपिसोड आने कम हो जाएंगे।
और क्या कर सकते हैं, दो तरीके का आप इस पर कुछ अप्लाई कर सकते हैं। जैसे एक तो आइस अप्लाई कर सकते हैं, कोल्ड अप्लाई कर सकते हैं, हॉट अप्लाई कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन कि आपको क्या अच्छा लग रहा है, उस समय जो अच्छा लग रहा है आप वो अप्लाई कर सकते हैं। तीसरा एक टाइप का हेड मसाज आप ले सकते हैं, तो migraine में बहुत अच्छा हेल्प करता है मसल्स और नर्व्स को रिलैक्स करने के लिए। इसके अलावा देखा गया है कि कॉफ़ी पीने से भी migraine का जो सीवियर अटैक होता है उसमें काफ़ी रिलैक्स होता है। अगर हम आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद में कहीं ना कहीं एक कफ का आवरण हो जाता है पित्त के ऊपर, जिसकी वजह से आपका indigestion होता है और ये migraine इम्पैक्ट करता है। तो करना क्या है, आयुर्वेद में कई बहुत सारी मेडिसिन्स हैं जो migraine पे बहुत अच्छा काम करती हैं और आपके जो जितने एपिसोड्स हैं उनको कम करने में हेल्प करती हैं। पंचकर्मा में इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, तो कभी आप आएंगे हमारे पास तो हम देखेंगे इसको कि पंचकर्मा आपके ऊपर कैसे सूट करेगा। और और जैसे बॉडी डिटॉक्सिफिकेशन पे बहुत अच्छा काम आता है इसमें। बॉडी डिटॉक्सिफिकेशन आपने एक बार कराया तो आपका काफ़ी हद तक migraine ठीक होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि बॉडी से जब टॉक्सिन्स निकल जाते हैं तो इसमें काफ़ी अच्छा रिलीफ होता है। इसके अलावा नस्य कर्म है और बहुत सारी पंचकर्मा थेरेपीज होती हैं जो इसमें काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा दे सकती है। तो migraine के बारे में अगर आपको लगता है कि और ज़्यादा जानना चाहिए या ट्रीटमेंट आपको करवाना है तो आप ज़रूर हमारे पास आ सकते हैं। हमारा हॉस्पिटल दो जगह पर है, गुरुग्राम डीएलएफ फेज़ थ्री में और फरीदाबाद सेक्टर 86 में। धन्यवाद।